नमस्कार घमासान हेल्ट टिप्स में आपका स्वागत है। 27% भार्दियों की मौत का कारण भी यही है लेकिन रोजाना के आहार में बदाम को शामिल करने से डिसलिपी मेडिया जैसी बीमारियां का खत्रा कम हो जाता है इस बीमारी में शरीर के लिए हनिकारक LDL कलिस्टरॉल की मात्रा बढ़ जाती है जबकि HDL कलिस्टरॉल का स्तर कम ह हो जाता है न्यूट्रिशन और रदय रोग विशेशग्यों ने करीब 1600 अध्यनों का विशलेशन करने के बाद ये बताया कि रोजाना 45 ग्राम बदाम खाने से दिल हमेशा स्वस्थ रहता है इससे LDL का इस्तर भी सामाने बना रहता है इसके अतिरिक्त बदाम खाने से कालिता का कहना है कि दिल की बिमारी का खत्रा केवल भारत में रहरे लोगों को ही नहीं बलकि विदेशों में रहने वाले भारतियों को भी है इसलिए उन्हें भी रोजाना बादाम का सेवन करना चाहिए